Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो, आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 11 biology unit number 4 that is plant physiology, और इस यूनिट का पहला चैप्टर कवर कर रहे हैं हम, जो कि है photosynthesis in higher plants. आपकी एनसीईआरटी में चैप्टर नंबर 11 है और आज के सेशन में इसका मैं एक टॉपिक लेकर आई हूं जो कि है how many pigments are involved in photosynthesis. मतलब यहाँ पर जो पिगमेंट्स हैं, कितने पिगमेंट्स हैं जो कि photosynthesis में क्या है, इन्वॉल्व है, वो कौन से पिगमेंट होते हैं, असेसरी पिगमेंट्स कौन से होते हैं, नेसेसरी पिगमेंट्स कौन से होता है, मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्या है, ये सब कुछ हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, राइट। तो विदाउट एनी डिले हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। उससे पहले सारे बच्चे अटेंडेंस लगा दीजिए, और अटेंडेंस कैसे लगाना है ये तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कैसे लगाना है अटेंडेंस। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहनों और पड़ोसियों को, जिससे वो भी आपके साथ जुड़ सके और अच्छे से पढ़ाई कर सके, राइट। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो क्या बोल रहे हैं देखिए, looking at plant, looking at plant, have you ever wondered why and how there are so many shades of green in their leaves even in the same plant? तो भाई आपने देखा होगा कि एक प्लांट है, उसकी लीफ में आपको ग्रीन के भी बहुत सारे शेड देखने को मिलते हैं, डार्क ग्रीन, लाइट ग्रीन, पता नहीं कितने टाइप के ग्रीन के शेड्स देखने को मिलते हैं, राइट। तो इनका कहना है looking at plants, have you ever wonder why and how there are so many shades of green in their leaf even in the same plant. तो एक ही प्लांट में यहाँ पर डिफरेंट शेड्स होते हैं ग्रीन के, ये क्यों होते हैं? तो देखिए, we can look for an answer to this question by trying to separate the leaf pigments of any green plant through paper chromatography, right. तो पेपर क्रोमैटोग्राफी बेटा एक क्या है बताइए, यहाँ पर इससे हम क्या करते हैं, पिगमेंट्स की एनालिसिस करते हैं, इसको फाइंड करते हैं, राइट, कि कौन सा पिगमेंट है। तो पेपर क्रोमैटोग्राफी की मदद से हम यहाँ पर पिगमेंट को क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। क्या करते हैं, सेपरेट। होता क्या है, जैसे कि आपने लीफ ली, क्या ली? लीफ ली और उस लीफ को क्रश कर लिया पूरा, राइट। क्या कर लिया? क्रश कर लिया। और आपने क्या बनाया? पेपर क्रोमेटोग्राफी भी होती है और यहाँ पर हम, अ, स्लाइड पर भी ये परफॉर्म कर लेते हैं, राइट। उस पर सिलिका का एक पूरा वो बनाकर उस पर फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पर पीपेट की मदद से, जो स्मॉल पीपेट्स होते हैं उनकी मदद से वहाँ पर क्या करते हैं, ड्रॉपिंग करते हैं और फिर उसको सूखने देते हैं और फिर एसीटोन में सूखने देते हैं और वो ऊपर चढ़ते जाता है, राइट। और यहाँ पर आपको डिफरेंट क्या मिलेगी, वेवलेंथ मिलेगी, डिफरेंट क्या मिलेंगे आपको, यहाँ पर कलर्स मिलेंगे, स्पॉट्स मिलेंगे, जो कि किसके बारे में बता रहे होंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिगमेंट के बारे में बताते हैं, राइट। तो ये क्या है, प्रो-, अ, पेपर क्रोमेटोग्राफी है, जिसकी मदद से हम क्या करते हैं, डिफरेंट पिगमेंट्स को सेपरेट कर लेते हैं, राइट। चलिए, तो बिना किसी देरी के जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जो बच्चे लेट आए हैं वो अटेंडेंस लगाना मत भूलेगा। अटेंडेंस कैसे लगानी है तो आपको पता ही है, वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, राइट। चलिए बेटा, तो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, a chromatographic separation of the leaf pigment, क्या बेटा, chromatographic separation of the leaf pigment show that the color that we see in leaves is not due to single pigment but due to four pigments. तो बेटा यहाँ पर लीफ में जो आपको कलर दिख रहा है ये प्रो, अ, पेपर क्रोमेटोग्राफी से पता चला, पेपर क्रोमेटोग्राफिक जो सेपरेशन है उससे पता चला कि जो ग्रीन कलर आपको दिख रहा है प्लांट में वो किसी एक पिगमेंट की वजह से नहीं है, वो किसकी वजह से है, चार पिगमेंट्स की वजह से। किसकी वजह से है, चार पिगमेंट्स की वजह से है। तो देखिए बेटा, पहला पिगमेंट है क्लोरोफिल ए। कौन सा पिगमेंट है, क्लोरोफिल ए। क्लोरोफिल ए जो है वो क्या है, मो क्लोरोफिल ए जो है इसका कलर कैसा होता है बेटा, इसका कलर होता है ब्राइट और ब्लू ग्रीन, राइट। कैसा होता है, ब्लू ग्रीन। आप ब्लू ग्रीन ही याद रखो, क्या याद रखना है आपको, ब्लू ग्रीन। तो इसका कलर कैसा होता है, ब्लू ग्रीन। और ये क्या है, मो, ये क्या है बताइए, मोस्ट पॉपुलर पिगमेंट है, या हम बात करें ये क्या है, मेन पिगमेंट है। ये क्या है, मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। ये क्या है, मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, क्योंकि बेटा आगे चल के ये क्या बनाएगा, photosystem में रिएक्शन सेंटर जो बनता है वो किसके थ्रू बनता है, इसी क्लोरोफिल ए के एक मॉलिक्यूल के थ्रू, राइट। दूसरा जो है बताइए, नेक्स्ट जो है वो कौन सा टाइप है आपका, नेक्स्ट है क्लोरोफिल बी। कौन सा है नेक्स्ट पिगमेंट, क्लोरोफिल बी। तो क्लोरोफिल बी जो है बेटा इसका कलर होता है, क्लोरोफिल बी का जो कलर है यहाँ पर क्या होता है, येलो ग्रीन। क्लोरोफिल बी का कलर है येलो ग्रीन। ओके, नेक्स्ट जो है वो कौन सा हो जाएगा आपका, जल्दी बताइए, जेंथोफिल। क्या हो जाएगा, जेंथोफिल। नेक्स्ट पिगमेंट हो जाएगा जेंथोफिल, राइट। तो जेंथोफिल जो है इसका कलर क्या होता है, येलो कलर। क्या होता है, येलो कलर। और लास्ट हो जाएगा आपका कैरेटिनॉइड्स। क्या है जल्दी बताइए, लास्ट कैरेटिनॉइड्स। तो लास्ट है आपका कैरेटिनॉइड्स। जो कैरेटिनॉइड्स होते हैं बेटा, ये कैरेटिनॉइड क्या है जल्दी बताइए, फैट सॉल्यूबल है। क्या है, फैट सॉल्यूबल। ये कैसा होता है, yellow to yellow orange, right. तो इसका कलर कैसा होता है कैरेटिनॉइड्स का, कैरोटीनॉइड्स का जो कलर है, कैरेटिनॉइड्स का जो कलर है कैसा होता है, yellow to yellow orange, yellow to yellow orange, right. अगर मैं बात करूं इसेंशियल की, तो इसेंशियल पिगमेंट कौन सा, इसेंशियल का मतलब क्या है बेटा, जो कि क्या है, मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। तो यहां पर क्लोरोफिल ए जो है ये क्या है, इसेंशियल पिगमेंट है। क्या है, इसेंशियल पिगमेंट, या मैं बोलूं मेन पिगमेंट, राइट। वहीं पर ये तीनों पिगमेंट जो है ये क्या है, नॉन इसेंशियल, या मैं बोलूं असेसरी पिगमेंट, राइट। तो ये क्या है, नॉन इसेंशियल, क्या है ये, नॉन इसेंशियल और असेसरी पिगमेंट, राइट। ये क्या है, नॉन इसेंशियल और असेसरी पिगमेंट, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, राइट। तो आपको क्या बोलना है यहाँ पर देखिए, इसका कलर कैसा है, ब्लू ग्रीन है।
ओके, नेक्स्ट है क्लोरोफिल बी। क्लोरोफिल बी का कलर कैसा होता है? येलो ग्रीन। कैसा होता है? येलो ग्रीन का। जेंथोफिल का येलो कलर होता है। वहीं पर कैरोटेनॉइड्स का yellow to yellow orange colour होता है, राइट बेटा। तो जल्दी से बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया? बताइए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो देखिए हम आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए, let us now see what roles various pigment play in photosynthesis. अब आपने चार पिगमेंट्स के बारे में जान लिया है, उनकी कलर के बारे में जान लिया, बट ये वेरियस पिगमेंट्स जो है इनका क्या रोल है photosynthesis में, किसमें? photosynthesis में इन पिगमेंट्स का क्या रोल है वो हम देखते हैं, right. Pigments are substances. Pigments क्या होते हैं? सब्सटेंस होते हैं। पिगमेंट्स क्या होते हैं बेटा? सब्सटेंस होते हैं that have an ability to absorb light. तो ये पिगमेंट के पास क्या होती है? एबिलिटी होती है कि ये लाइट को एब्जॉर्ब कर ले, बट हर किसी लाइट को एब्जॉर्ब नहीं करते, एक स्पेसिफिक वेवलेंथ की लाइट को ये क्या करते हैं? एब्जॉर्ब करते हैं। तो ये एक ऐसे मॉलिक्यूल है जो कि एक स्पेसिफिक लाइट के वेवलेंथ को क्या करते हैं? एब्जॉर्ब करते हैं, राइट। चलिए, तो इस लाइट को क्या कर रहे हैं? एब्जॉर्ब, जिसकी एक स्पेसिफिक वेवलेंथ है। हमने पढ़ा है blue light, green light, red light, right. तो यहाँ पर ये डिफरेंट कलर की जो लाइट है इनकी एक, अ, वेवलेंथ है, स्पेसिफिक वेवलेंथ है। तो यहाँ पर जो पिगमेंट्स होते हैं वो एक ऐसे सब्सटेंस है जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। अब एक पिगमेंट जो है वो एक स्पेसिफिक वेवलेंथ की लाइट को ही क्या करेगा? एब्जॉर्ब करेगा, right. Can you guess which is the most abundant plant pigment in the world? क्या आप बता पाओगे कि कौन सा पिगमेंट है? बताइए, मोस्ट अबंडेंट प्लांट पिगमेंट है इस वर्ल्ड में। जल्दी बताइए कौन सा पिगमेंट होगा मोस्ट अबंडेंट। यहाँ पर क्लोरोफिल ए होगा, क्लोरोफिल बी होगा, जेंथोफिल होगा, कैरोटेनॉइड होगा या एंथोसाइनिन होगा। जल्दी बताइए कौन सा पिगमेंट होगा। ये आपका क्या है? होमवर्क है, आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करना है, सारे बच्चों को इसका आंसर करना है। जल्दी बताइए कौन सा होगा। चलिए तो आगे बढ़े, मैंने आपको हिंट तो दे ही दिया था, राइट। चलिए तो नेक्स्ट है, let us study the graph showing the ability of chlorophyll pigments, right. तो हम अब यहाँ पर क्या देखने वाले हैं, ग्राफ देखने वाले हैं जो कि शो कर रहे हैं, ठीक है, showing the ability of chlorophyll and a pigment to absorb light of different wavelength, right. तो देखिए बेटा यहाँ पर ये कौन सा कलर है, ये वाला जो कलर दिख रहा है आपको, ये कलर देखिए, इस पे थोड़ा सा गौर करिए, राइट। ये देखिए, ये कौन सा है? क्लोरोफिल ए, कौन सा ये कलर, तो यहाँ देखिए ये है क्लोरोफिल ए, राइट। इसके आपको क्या मिल रहे हैं? दो पीक मिल रहे हैं। कितने पीक मिल रहे हैं? दो पीक मिल रहे हैं, राइट। वहीं पर ये वाला जो हो गया, ये कौन सा हो जाएगा आपका? ग्रीन वाला हो गया क्लोरोफिल बी। क्या हो जाएगा? Chlorophyll B. इसके भी कितने मिल रहे हैं आपको, जल्दी बताइए? दो पीक मिल रहे हैं। कितने मिल रहे हैं? दो पीक। ओके, उसके बाद आपको नेक्स्ट जो है वो कौन सा मिल रहा है? कैरेटिनॉइड। कौन सा मिल रहा है? कैरेटिनॉइड। तो कैरेटिनॉइड को भी आपको क्या मिल रहा है? दो पीक मिल रहा है। क्या मिल रहा है? दो पीक, राइट। तो ये क्या है? डिफरेंट टाइप ऑफ क्या है? पिगमेंट्स है जो कि डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को क्या कर रहे हैं? एब्जॉर्ब कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, राइट। तो absorption of light by chlorophyll pigments, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्लोरोफिल पिगमेंट्स जो है क्या कर रहे हैं? लाइट को, डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब कर रहे हैं। इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए। तो बेटा यहाँ पर जो क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी जो होते हैं ये किसको एब्जॉर्ब करते हैं? ब्लू और रेड लाइट को। किसको? ब्लू और रेड लाइट को, blue and red, right. Chlorophyll B भी किसको, देखिए यहाँ पर ये देखिए ये किसका है? क्लोरोफिल ए का है, और ये ग्रीन वाला किसका है? क्लोरोफिल बी का। तो इनका पास पास में मिल रहा है, राइट, दोनों जगह। तो ये दोनों किसको? ब्लू और रेड लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। किसको? ब्लू एंड रेड लाइट को। ओके, वहीं पर मैं बात करूं कैरेटिनॉइड्स की, तो कैरेटिनॉइड्स जो है बेटा ये किसको एब्जॉर्ब करता है? Sky blue to green light को, राइट। किसको? Sky blue to green light को, राइट। आपने देखा ना विबग्योर, राइट। तो यहां पर देखिए ब्लू लाइट को कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, जल्दी बताइए, आपका क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। तो यहाँ पर कैरेटिनॉइड जो है वो ब्लू और ग्रीन को एब्जॉर्ब करता है। किसको? ब्लू एंड ग्रीन लाइट को, राइट। तो यहाँ पर ये किसको? ब्लू एंड ग्रीन लाइट को क्या करता है? ब्लू एंड ग्रीन लाइट को एब्जॉर्ब करता है, राइट बेटा। अब देखिए अगर मैं वेवलेंथ की बात करूं, किसकी बात करूं? वेवलेंथ की बात करूं, तो यहाँ पर 400 से लेकर कितने तक होती है? 700 तक होती है। 400 से लेके कितने तक होती है? 700 तक होती है, राइट। ठीक है, तो ये क्या है? नैनोमीटर में। वेवलेंथ किसमें? नैनोमीटर में। तो यहाँ पर देखिए मैं बात करूं अगर ग्रीन क्लोरोफिल बी की और क्लोरोफिल ए की, तो ये किस वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं? 400 और 700 वेवलेंथ की लाइट को। वहीं पर मैं बात करूं कैरेटिनॉइड की, तो कैरेटिनॉइड जो है वो 450 टू 500 की वेवलेंथ को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, राइट। इतना क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। ये किसको कर रहा है, 400 टू 450 को। आप ये चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं चाहें तो भी मत लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, of course you are familiar with the wavelength of visible spectrum of light as well as the VIBGYOR, right? VIBGYOR के बारे में तो आपको पता ही है। आपको क्या पता है विबग्योर के बारे में? बचपन में पढ़ा है आपको, पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया? ये क्या है हमारा विबग्योर, राइट। ये क्या है, विबग्योर। सेवन कलर की लाइट होती है, है ना। रेनबो जो है, रेनबो में ये सारों, सारे के सारे सातों कलर होते हैं। वी का मतलब क्या है, यहाँ वॉयलेट है, राइट। आई का मतलब क्या है, यहाँ पर indigo, blue, green, yellow, orange and red, right. तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं बेटा कि सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसकी होती है और सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी किसकी होती है। तो मैक्सिमम वेवलेंथ इसकी होती है, किसकी, रेड की, राइट। तो मैक्सिमम वेवलेंथ किसकी होती है, रेड लाइट की। और मिनिमम वेवलेंथ किसकी होती है, मिनिमम वेवलेंथ किसकी होती है, जल्दी बताइए, वॉयलेट लाइट की। ये क्या है, मिनिमम वेवलेंथ, राइट। ये क्या है, मिनिमम वेवलेंथ। क्लियर है बेटा? तो देखिए, आपने आइंस्टीन इक्वेशन तो पढ़ी होगी, राइट। एनर्जी की इक्वेशन पढ़ी है, क्या पढ़ी है आपने एनर्जी की इक्वेशन कि H equals, uh, sorry, E equals to H nu, right. और क्या पढ़ा होगा आपने, nu equals to C by lambda, इसका मतलब E equals to H C by lambda, right. मतलब यहाँ पर frequency is inversely proportional to wavelength, right. इससे क्या निकल के आया कि फ्रीक्वेंसी जो होती है वो किसके इनवर्स प्रोपोर्शनल होती है, वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, राइट। तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी जो है वेवलेंथ की क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, राइट। फ्रीक्वेंसी क्या होती है वेवलेंथ की, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ये सबको पता है। ये क्या है, एनर्जी है, ये क्या है, एनर्जी है, ये क्या है, वेवलेंथ है, राइट। एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट, और सी क्या है, जल्दी बताइए, स्पीड ऑफ लाइट। सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट। और यहां पर न्यू क्या है बेटा बताइए, न्यू है फ्रीक्वेंसी, न्यू क्या है, फ्रीक्वेंसी, ओके। और एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट। एच क्या है जल्दी बताइए, प्लैंक्स कांस्टेंट। एच क्या है, प्लैंक्स constant. Okay, तो यहाँ पर क्या बता रहा है कि फ्रीक्वेंसी जो है वेवलेंथ के इनवर्स प्रोपोर्शनल होती है, मतलब यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं इसकी क्या होगी बताइए। एक पॉइंट तो ये हो गया और दूसरा क्या बोलेंगे, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी। किसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होती है, इसकी क्या है मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, क्योंकि इसकी वेवलेंथ क्या है मिनिमम, तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी मैक्सिमम, और इसकी क्या होगी मिनिमम फ्रीक्वेंसी। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, यहाँ पर इसकी वेवलेंथ कितनी होगी 700 नैनोमीटर, किसकी, रेड लाइट की। वॉयलेट की कितनी होगी 400 नैनोमीटर, राइट बेटा। चलिए तो इसकी कितनी हो गई 400 नैनोमीटर, और हम धीरे धीरे बढ़ते जाएँगे, वेवलेंथ बढ़ती जाएगी और यहाँ पर क्या होगी 700 नैनोमीटर, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया बताइए, क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है? तो देखिए अब from figure can you determine the wavelength colour of light. क्या आप डिटरमाइन कर पाएँगे वेवलेंथ ऑफ लाइट या कलर ऑफ लाइट को? बिल्कुल, अभी हमने निकाली वेवलेंथ ऑफ लाइट, अभी निकाली हमने, राइट, क्लियर है। At which chlorophyll A show the maximum absorption. तो क्लोरोफिल ए जो है वो किस पर मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन शो करेंगी? ब्लू एंड रेड लाइट पर। किस पर? ब्लू एंड रेड लाइट पर। मतलब 400 और हम क्या बोलेंगे, ये क्या हमारा क्लोरोफिल ए है, मतलब 400 से थोड़ी सी ज्यादा वाली लाइट पर, बट हम इसको सोच कर चलते हैं 400 नैनोमीटर एंड 700 नैनोमीटर पे यहाँ पर क्या होगी मैक्सिमम, क्या होगी जल्दी बताइए, मैक्सिमम, अ, एब्जॉर्प्शन होगा लाइट का, राइट। तो देखिए ये 400 है और ये 500 है, तो 400 और 500 मतलब 420 के बीच में की है ये, राइट, क्लियर है। Does it show another absorption peak at any other wavelength too, if yes which one. तो बिल्कुल यहाँ दो पीक शो हो रहा है, एक जो क्लोरोफिल ए का है वो ब्लू लाइट पर हो रहा है और दूसरा रेड लाइट पर हो रहा है। मतलब एक 420 नैनोमीटर पे हो रहा है और दूसरा किस पे हो रहा है 680 नैनोमीटर पे, राइट। तो हम अप्रोक्स वाला लेके चल रहे हैं बेटा, ये क्या है अप्रोक्स वाला, राइट। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए? तो हम आगे बढ़ जाते हैं, कहाँ बढ़ जाते हैं आगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, now look at figure showing the wavelengths.
At which maximum photosynthesis occur in plants, right? तो यहाँ पर एक फिगर जो है वो शो कर रहा है मैक्सिमम वेवलेंथ एट विच, बताइए वो वेवलेंथ शो कर रहा है जहाँ पर मैक्सिमम photosynthesis हो रही है, right. The rate of photosynthesis measured by O2 release, right. तो हम कैसे बताएँगे photosynthesis का रेट? जितना ज्यादा photosynthesis उतनी ज्यादा O2 evolve होगी, राइट। तो यहाँ पर हम वेवलेंथ पर, किस वेवलेंथ पर मैक्सिमम photosynthesis हो रही है वो कैसे देखकर बताएँगे? इस पीक को देखकर, राइट। तो यहाँ पर ये पीक जो है आपको किधर मिल रहा है? 420 नैनोमीटर और 680 नैनोमीटर समथिंग पर, राइट। 680 नैनोमीटर समथिंग पर और 420 नैनोमीटर समथिंग पर आपको क्या मिल रहा है, जल्दी बताइए, पीक मिल रहा है, राइट। चलिए, can you see that wavelength at which there is maximum absorption by chlorophyll it, uh, A, it means in the blue and red region. अब इन्होंने खुद ही बोल दिया कि क्लोरोफिल ए जो होता है पिगमेंट, वो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन किसका करता है, ब्लू एंड रेड रीजन पर, right. Also show higher rate of photosynthesis. बेटा जहाँ पर लाइट का मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होगा वहीं पर रेट ऑफ photosynthesis भी क्या होगी, हायर होगी, राइट। तो ब्लू लाइट पर और रेड लाइट पर मैक्सिमम photosynthesis का रेट होगा, राइट। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं आपको ये वाला जो पॉइंट है पहले भी समझा चुकी हूँ लास्ट टू लास्ट लेक्चर्स में, राइट। चलिए, क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट लिया बताइए? तो हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, hence we can conclude that chlorophyll A is the chief pigment associated with the photosynthesis. Chief का मतलब क्या है? चीफ का मतलब आप यहाँ पर समझो वो सस्ता पिगमेंट जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है, राइट। तो we can conclude chlorophyll A जो है वो क्या है, चीफ पिगमेंट है किसका, जल्दी बताइए, चीफ पिगमेंट है एसोसिएटेड विद photosynthesis. तो देखिए यहाँ पर आपको एक जो डायग्राम है, फिर से एक ग्राफ दिखा, राइट। यहाँ पर वाई एक्सिस पर किसकी बात करी इन्होंने, लाइट के एब्जॉर्प्शन की। वाई एक्सिस पे किसकी बात करी, लाइट के एब्जॉर्प्शन की। और एक्स एक्सिस पर इन्होंने बात करी है wavelength of light in nanometre, right बेटा। तो देखिए यहाँ पर आपको दो दिख रहा है, ठीक है, दो ग्राफ दिख रहे हैं। पहला ग्राफ है ये किसका, रेट ऑफ photosynthesis का, और दूसरा ग्राफ है एब्जॉर्प्शन का। तो देखिए जहाँ पर एब्जॉर्प्शन पीक मिल रहा है वहीं पर मैक्सिमम photosynthesis रेट मिल रहा है, राइट। तो ये मैक्सिमम पीक है, राइट। ये क्या है, मैक्सिमम पीक है। अभी हमने देखा था ये 400 है, तो ये क्या होगा, 420, क्या होगा, 420, राइट। ये क्या है बेटा, जल्दी बताइए, ये 700 है तो ये 680 होगा, राइट। तो यहाँ पर 420 और 680 पर आपको क्या मिल रहा है, 680 नैनोमीटर पे मैक्सिमम पीक मिल रहा है किसका, एब्जॉर्प्शन का। कौन सी लाइट के एब्जॉर्प्शन का, ब्लू और रेड लाइट के। और यहीं पर देखिए आपको photosynthesis का मैक्सिमम रेट मिल रहा है। यहाँ देखिए बिल्कुल कम हो गया, फिर बढ़ा, फिर बढ़ा और मैक्सिमम यहाँ पर मिला, राइट। तो जहाँ पर मैक्सिमम लाइट का एब्जॉर्प्शन हो रहा है वहीं पर क्या हो रहा है, जल्दी बताइए, वहीं पर रेट ऑफ photosynthesis का रेट भी क्या है, हाई है। क्लियर है? चलिए, but by looking at figure can you say that there is a complete one-to-one overlap between the absorption spectrum of chlorophyll A and the action spectrum of photosynthesis? बिल्कुल हम बोल सकते हैं एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम और photosynthesis का रेट जो है वो वन टू वन चल रहा है। बिल्कुल जहां जहां photosynthesis के रेट का पीक मिल रहा है वहीं वहीं एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम का भी पीक मिल रहा है, राइट। चलिए तो जल्दी से बिना किसी देरी के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये किसका पीक था बेटा, ये क्लोरोफिल ए का पीक था। किसका पीक था, क्लोरोफिल ए का। ये भी किसका था, क्लोरोफिल ए का। तो ये क्या बता रहा है कि क्लोरोफिल ए जो है वही मेन पिगमेंट है photosynthesis का, उसी पर पूरे photosynthesis का रेट डिपेंड करता है, राइट। क्लियर है? चलिए तो जल्दी से आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा तो हम आगे बढ़ जाए। ओके, हम आगे बढ़ जाते हैं। तो अब देखिए, these graph together show that most of the photosynthesis takes place in the blue and red light या red region of spectrum. तो ये ग्राफ क्या शो कर रहा है बेटा, ये ग्राफ ये शो कर रहा है कि मोस्ट ऑफ द photosynthesis जो है वो कहाँ पर होती है, वो ब्लू और किस रीजन पे होती है, रेड रीजन पे, ब्लू और रेड रीजन पे होती है ऑफ स्पेक्ट्रम। कहाँ पर, स्पेक्ट्रम पे। Some photosynthesis does take place at the other wavelength of visible spectrum. मैंने आपको पहले ही समझाया था कि इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ रेड लाइट और ब्लू लाइट पर ही photosynthesis होती है, क्योंकि इससे पहले वाला जो आपको दिखाया था मैंने अभी, वहां पर रेट ऑफ photosynthesis तो फिर भी मिल रहा था, ऐसा तो नहीं जीरो पे ग्राफ था, रेट था, photosynthesis का रेट था बट वो कम था। और यहाँ पर जो मैक्सिमम photosynthesis हो रही थी वो ब्लू और रेड लाइट पर हो रही थी, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ग्रीन लाइट पर, ऑरेंज लाइट पर यहाँ पर photosynthesis नहीं होगी, बिल्कुल होगी बट उतनी नहीं होगी जितनी ब्लू और ग्रीन, रेड लाइट पर हो रही थी, राइट। चलिए let us see how this happens. Okay चलिए भाई, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ जाए।
ओके, क्या आपको इतना समझ में आ गया? जल्दी बताइए। तो देखिए बेटा, यहाँ पर मैं ये समझाना चाह रही थी, देखिए कि यहाँ पर photosynthesis है, बिल्कुल है, बट यहाँ पर भी तो photosynthesis है, क्योंकि ये जीरो पे तो बिल्कुल नहीं गया। यहाँ पर भी photosynthesis हो रही, यहाँ पर भी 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 हो रही और यहाँ पर भी हो रही है, राइट। अगर वो जीरो पे चला जाता है इसका मतलब photosynthesis बिल्कुल नहीं हो रही, बट photosynthesis तो हो रही है ना। यहाँ पर देखिए इतना दिख रहा है ग्राफ, राइट, मतलब photosynthesis तो है, बट क्या है, रेट कम है। क्या है, रेट कम है। ओके, ये हमारा हो गया ऑलरेडी। चलिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, दो chlorophyll is the major pigment responsible for trapping light. तो अगर आपसे पूछा जाए लाइट को ट्रैप करने के लिए जो मेजर पिगमेंट रिस्पॉन्सिबल है वो कौन सा है, क्लोरोफिल पिगमेंट। क्या है बेटा, chlorophyll pigment. Other thylakoid pigments like chlorophyll B, xanthophylls and carotenoids which are called accessory pigments, right. तो मैंने आपको पहले ही लिखवा चुकी हूँ ये कि क्लोरोफिल ए जो होता है वो मेन पिगमेंट कहलाता है, chlorophyll B, xanthophyll and carotenoid जो है ये क्या है, असेसरी पिगमेंट है, जो कि क्या करते हैं, लाइट जो होते हैं उसके फोटॉन्स को, डिफरेंट वेवलेंथ के फोटॉन्स को ये क्या करते हैं, ट्रैप करते हैं, राइट। क्लियर है। और ट्रैप करके इन फोटॉन्स की जो एनर्जी या फोटॉन्स जो है इनको कहाँ तक पहुंचाते हैं, क्लोरोफिल ए तक पहुंचाते हैं, और उस क्लोरोफिल ए को हम कहते हैं रिएक्शन सेंटर, जो कि हम आगे चल के पढ़ेंगे, right. Also absorb light and transfer the energy to a chlorophyll A. खुद ही बोल दिया इन्होंने कि यहाँ पर क्या है, ये जो अदर थाइलाकॉइड पिगमेंट्स है जैसे कि chlorophyll B, xanthophyll and carotenoid, ये क्या करते हैं, इन्हें हम असेसरी पिगमेंट कहते हैं, और ये एब्जॉर्ब करते हैं लाइट को और उस लाइट को, उस एनर्जी को ट्रांसफर करते हैं क्लोरोफिल ए तक, और इस क्लोरोफिल ए को हम क्या कहते हैं, रिएक्शन सेंटर। इसे हम क्या कहते हैं, रिएक्शन सेंटर। ये क्या है बेटा, रिएक्शन सेंटर है, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सेशन को लाइक कर दीजिए, राइट। क्लियर है बेटा, जल्दी बताइए। तो सेशन को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो देखिए, indeed they not only enables a wider range of wavelength, okay, indeed they enables not only enables the wider range of wavelength of incoming light to be utilized for photosynthesis but also protect chlorophyll A from photooxidation. बेटा असेसरी पिगमेंट का काम सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को क्या, लाइट एनर्जी को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, उसको ट्रैप करते हैं और क्लोरोफिल ए तक पहुंचाते हैं। इनका सिर्फ इतना ही काम नहीं होता, ये क्लोरोफिल ए को किससे बचाते हैं? फोटो ऑक्सीडेशन से। किससे? फोटो ऑक्सीडेशन से। फोटो ऑक्सीडेशन क्या होता है? फोटो ऑक्सीडेशन का मतलब है लाइट की प्रेजेंस में जो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल है उसका क्या हो जाए? ऑक्सीडेशन हो जाए। क्या हो जाए? ऑक्सीडेशन हो जाए, वहां से इलेक्ट्रॉन निकल जाए, उसे हम क्या कहेंगे? फोटो ऑक्सीडेशन। अगर यहाँ पर क्लोरोफिल ए पिगमेंट में फोटो ऑक्सीडेशन हो गया तो रिएक्शन सेंटर क्या हो जाएगा? खराब हो जाएगा। तो ये जो दूसरे पिगमेंट्स है ये क्या करते हैं? क्लोरोफिल ए पिगमेंट को क्या करते हैं? बचाते हैं, सेव करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। किससे? फोटो ऑक्सीडेशन से। राइट बेटा, चलिए तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े तो यहीं पर हम खत्म करते हैं किसके? पिगमेंट्स वाले पार्ट को। I hope आपको हर एक पिगमेंट अच्छे से समझ में आ गया होगा। रेट ऑफ photosynthesis, कौन सी वेवलेंथ पे कौन से, अ, पिगमेंट जो है वो लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, किस लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा, राइट। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पर तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी, जल्दी फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, डेली बेसिस पर आप recorded videos as well as live session attend कर सके। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो पेज को फॉलो करने के लिए सिंपली आपको गूगल या क्रोम पर जाना है एंड वहां टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा। इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है, स्पेशली 11th एंड ट्वेल्थ क्लास के लिए। यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल होने वाली है, जैसे कि science stream, commerce stream and humanity stream. इस स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट में हम आपको अवेल कराते हैं पूरी ncert की थ्योरी, वो भी topic wise with advance theory और ncert solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question, जिससे आपका हर एक चैप्टर, हर एक सब्जेक्ट काफ़ी स्ट्रांग बन जाए और आपकी स्टडी काफ़ी स्मार्ट बने, राइट। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com, और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं Magnet Brains की टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल हैं, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे सारे कोर्सेज आपको हिंदी में अवेलेबल रहेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेज आपको इंग्लिश में अवेलेबल रहने वाले हैं। बात आती है हिंदी मीडियम चैनल की, तो हिंदी मीडियम चैनल पर हम क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास तक के कोर्सेज कराते हैं। वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पर किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ के कोर्सेज कराते हैं। कौन कौन से कोर्सेज कराते हैं तो वो भी जरा देख लीजिए। हम इन दोनों चैनल्स पर CBSE बोर्ड की प्रिपरेशन कराते हैं। किसकी?
CBSE board की। क्या सिर्फ CBSE बोर्ड की प्रिपरेशन कराते हैं? क्या Magnet Brains का प्लेटफॉर्म स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, मैंने यही कहा और आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।